अब सभी श्याम भक्तों को जय श्री श्याम। श्याम भक्तों कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करते हैं अच्छे ही होंगे। श्याम भक्तों, बाबा श्याम की जो nishan yatra होती है वो रिंगस से लेकर khatu धाम तक की यात्रा होती है। कुल मिला जुला कर कहे तो 17 किलोमीटर की ये यात्रा होती है, जो आपको रिंगस पहुंचकर वहां से निशान लेना पड़ता है। निशान धारण करने के बाद आप बाबा श्याम की darbar तक पैदल यात्रा आपको करना पड़ता है। जो nishan yatra होती है, अगर आप बिना रुके nishan yatra करते हैं तो करीब करीब 5 से 6 घंटे में आप इस यात्रा को पूरा कर सकते हैं, जो कि रिंगस से khatu धाम तक की होती है। आप सभी श्याम भक्तों को बता दें, बहुत सारे श्याम भक्त ये पूछते हैं क्या nishan yatra रिंगस से लेकर khatu धाम तक ही करनी चाहिए? तो आपको बता दूं, nishan yatra करने की कोई सीमा नहीं बनी हुई है कि nishan yatra यहीं से शुरू करना है। nishan yatra आप अपने घर से भी शुरू कर सकते हैं, अपने घर से शुरू करते हुए khatu धाम तक आ सकते हैं। आपने देखा होगा nishan yatra जो होते हैं, कई श्याम भक्त जो nishan yatra करते हैं वो कश्मीर से khatu धाम तक की यात्रा करते हैं, कई गुवाहाटी से khatu धाम तक की यात्रा करते हैं और ऐसी यात्रा को करने में काफ़ी समय लगता है। जैसे हाल ही में अभी कश्मीर से khatu धाम तक की यात्रा हुई थी, जिस यात्रा को करने में कुल 51 दिन लगे थे। ऐसे ही अभी गुवाहाटी से khatu धाम तक की यात्रा हो रही है, जिसे यात्रा को करने में 101 दिन का समय लगेगा। तो nishan yatra कहीं से भी की जा सकती है, किसी भी समय की जा सकती है। इसका कोई समय सीमा नहीं है कि इतने ही किलोमीटर की nishan yatra करनी चाहिए। आपकी इच्छा होती है, आपकी श्रद्धा होती है कि आप nishan yatra कितनी दूरी की करना चाहते हो। तो श्याम भक्तों, आप nishan yatra करना चाहते हैं तो nishan yatra करने के लिए सबसे पहले आपको बाबा श्याम के समक्ष संकल्प लेना होता है, बाबा श्याम को ध्यान करना पड़ता है, उसके बाद आपको nishan yatra करनी चाहिए। ऐसे नहीं है कि देखा देखी में आपने निशान उठा लिया और बाबा श्याम का nishan yatra शुरू कर दिया। आप कभी आज तक बाबा श्याम से मिले नहीं हैं, बाबा श्याम के दर्शन किए नहीं हैं और बिना दर्शन किए हुए, बिना जाने आप बाबा श्याम का निशान धारण करके आप nishan yatra शुरू कर दिए। बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जो अनजाने में ऐसी भूल कर बैठते हैं, यानी उन्हें सबसे पहले बाबा श्याम से मिलना चाहिए, बाबा श्याम के दर्शन करने चाहिए, उनकी महिमा का गुणगान करना चाहिए। उसके बाद जो nishan yatra होती है वो बाबा श्याम को समर्पित होती है। बाबा श्याम को हम अपने पूरे भाव के साथ उस nishan yatra को समर्पित करते हैं। तो जिनकी मनोकामना या इच्छा पूरी होती है वो उस कारण से nishan yatra करते हैं। बाबा श्याम के समक्ष जाके बाबा श्याम से अर्जी करते हैं, अरदास करते हैं और जब उनकी अर्जी और अरदास पूरी हो जाती है तो उसके बाद वो बाबा श्याम को ध्यान करके वो nishan yatra करते हैं। और कई लोग अर्जी लगाने के लिए यानी बाबा श्याम को खुश करने के लिए पहले ही निशान यात्रा करते हैं ताकि बाबा श्याम उनकी अर्जियों को सुने, उनकी मुरादें पूरी करें। इस कारण से कई लोग निशान यात्रा करते हैं। तो निशान यात्रा करने के कई उद्देश्य होते हैं जो बाबा श्याम के भक्त बाबा श्याम को वो समर्पित करते हैं। तो निशान यात्रा करने से सबसे पहले आपको ये ध्यान रखना चाहिए, nishan yatra आप किस कारण से कर रहे हैं। nishan yatra जो होनी चाहिए वो निस्वार्थ होनी चाहिए, किसी स्वार्थवश nishan yatra ना करें। आप बाबा श्याम से जुड़े हैं और अपना काम बनवाने के लिए बाबा श्याम के लिए वो निशान यात्रा कर रहे हैं। बाबा श्याम के लिए पैदल चल के आप वहाँ तक आ रहे हैं, अपने आप को तकलीफ देकर आप बाबा श्याम तक पहुँच रहे हैं। तो ये बाबा श्याम को आप प्रसन्न करने के लिए कर रहे हैं ताकि बाबा श्याम आपसे प्रसन्न हो जाएं। बाबा श्याम को प्रसन्न करने के लिए बाबा श्याम के darbar जाकर बाबा श्याम से अरदास लगाइए। आपके भाव को बाबा श्याम देखते हैं। आप निस्वार्थ भाव से बाबा श्याम को निशान अर्पण करिए, बाबा श्याम की महिमा ज़रूर बनती है। बहुत सारे ऐसे श्याम भक्त हैं कि जो हर दिन रिंगस से khatu धाम आते हैं, पैदल यात्रा करते हैं, दिन में दो दो बार यात्रा करते हैं और बाबा श्याम को निशान अर्पण करते हैं। उनके अंदर किसी स्वार्थ की भावना नहीं है कि किसी स्वार्थ को ध्यान में रखकर वो निशान अर्पण कर रहे हैं। उनके ऊपर बाबा श्याम की कृपा बनी हुई है। रिंगस से khatu धाम तक जो सड़क है, उस सड़क पे नंगे पांव चलकर, यानी कि पैरों में चप्पल वगैरह बिना चप्पल के भी ऐसे भक्त हैं जो बाबा श्याम की निशान यात्रा करते हैं। तो सोचिए, हम लोग रबड़ के जूते या रबड़ की चप्पलें पहनकर बाबा श्याम की निशान यात्रा करते हैं, परंतु ऐसे भक्त जो हैं जो बाबा श्याम की इतनी दूरी की यात्रा, और सोचिए गर्मी हो सर्दी हो जैसा भी मौसम हो, भक्तजन बाबा श्याम को प्रसन्न करने के लिए निशान यात्रा करते हैं। तो अब बात करते हैं कि क्या नए श्याम भक्त को निशान यात्रा करनी चाहिए। तो देखिए, nishan yatra तो कोई भी कर सकता है, इसमें कोई रोक टोक नहीं है, परंतु मेरा मानना ये है कि अगर कोई भक्त बाबा श्याम की निशान यात्रा करना चाहता है तो सबसे पहले बाबा श्याम के darbar में जाके पहले बाबा श्याम से मिले, बाबा श्याम को ध्याए, बाबा श्याम से प्रार्थना करे और बाबा श्याम के समक्ष संकल्प ले। अगर बाबा श्याम की कृपा होगी, बाबा श्याम उसको मति देते हैं तो अगली बार वो निशान यात्रा कर सकता है। या किसी मनोकामना पूर्ति हेतु या बाबा श्याम से अरदास लगाई उसने, तो जब उसके अंदर बाबा श्याम के प्रति श्रद्धा जागती है, बाबा श्याम के प्रति भाव जगते हैं, उसके बाद वो निशान यात्रा प्रारंभ कर सकता है। और अगर पहले ही निशान यात्रा कर लेते हैं, परंतु निशान यात्रा की सारी बातें पता होनी चाहिए कि निशान उठाने से पहले क्या क्या नियम होते हैं, हमें किन बातों का ख्याल रखना चाहिए, किन बातों से हमें दूर रहना चाहिए। क्योंकि बहुत सारे ऐसे भक्तजन हैं जो रिसेंटली आपने वीडियोस के माध्यम से देखा होगा, कई ऐसे भक्त हैं जो निशान लेकर निशान को कहीं भी खड़ा करके रख देते हैं, ज़मीन के ऊपर रख देते हैं, किसी भी जगह रख देते हैं, वहाँ बैठ के सिगरेट पी रहे हैं, वहाँ बैठ के कुछ भी कर रहे हैं। तो ऐसे ऐसे लोग भी हैं जिन्हें पता नहीं होता कि निशान यात्रा क्या होता है, बस वो khatu धाम पहुँच गए, khatu धाम पहुंच के उन्होंने क्या देखा कि इतने सारे झंडे लगे हुए हैं लाइन से, इतने सारे लोग पैदल चल रहे हैं झंडे ले लेकर। तो उनके दिमाग में भी आता है कि चलो हम भी एक झंडा उठा लें और ऐसे ही पैदल चलते हुए बाबा श्याम को वो अर्पण कर दें। और फिर वो रास्ते में जब चलने लगते हैं झंडा उठा के, जब उन्हें उनकी तलक लगती है, तलक किस चीज़ की लगती है, तलक लगती है यानी कुछ उनको अगर स्मोकिंग की आदत है या किसी चीज़ की वैसी आदत है, वो ये नहीं जानते कि निशान का रिस्पेक्ट कैसे करना है, निशान को कैसे रखना है, किस प्रकार से रखना है, उनको ये चीज़ों के बारे में ज्ञान नहीं है। हालांकि उन्होंने चोला तो वैसे धारण कर रखा है जैसे कि वो कितने बड़े श्याम भक्त हैं, बाबा श्याम से जुड़े हुए हैं, उन्होंने कुर्ता पजामा धारण कर रखा है, परंतु उन्हें यही नहीं पता कि निशान को रखना कैसे है। हालांकि देखिए, निशान हमारे पास है, हमारे ऊपर है, हम निशान की रिस्पेक्ट किस प्रकार से दे रहे हैं, क्योंकि बाबा श्याम को अर्पण करना है, बाबा श्याम का ध्वज है, हम किसी कामना की पूर्ति हेतु वो निशान धारण करके बाबा श्याम के darbar में जा रहे हैं। तो ऐसे लोगों को अगर हम देखते हैं nishan yatra के दौरान, तो हमारा फ़र्ज बनता है ऐसे लोगों को समझाना, और ना समझे तो बाबा श्याम के ऊपर छोड़ देने चाहिए ऐसे लोगों को। तो श्याम भक्तों, इसीलिए कभी भी nishan yatra जो होता है पूरी तरह से हमें जानकारी लेने के बाद ही nishan yatra को प्रारंभ करना चाहिए। आप सभी को बता दें कि nishan yatra जो होती है वो रिंगस से khatu धाम तक की लोग करते हैं। आप चाहे तो रिंगस में बाबा श्याम का मंदिर है, वहाँ से भी आप nishan yatra प्रारंभ कर सकते हैं, या रिंगस में निशान भवन है, वहाँ से भी आप nishan yatra प्रारंभ कर सकते हैं। बहुत सारे श्याम भक्त के सवाल होते हैं कि अगर हम रिंगस पहुंच जाते हैं और हमारे पास सामान वगैरह होता है तो उन सामानों को कहाँ रखें। अगर वो वहाँ से रिंगस से nishan yatra करके khatu धाम जाना चाहते हैं, परंतु उनके पास बहुत सारा लगेज है, 2-3 बैग है, तो उन बैगों को कहाँ रखें। तो आप सभी को बता दें कि अगर आपके पास लगेज वगैरह की समस्या है तो आप वहाँ पर रिंगस में बाबा श्याम का मंदिर है, रिंगस धाम है, वहाँ जाइए। वहाँ मंदिर कमेटी का ऑफिस है, वहाँ पर जाकर आप उनसे बात कर सकते हैं। उनसे बात करने से आपको क्या होगा, सामान वगैरह की रखने की व्यवस्था वो लोग करवा सकते हैं, आप उनसे बात कर सकते हैं। और अगर व्यवस्था हो जाती है तो वहीं पर आप अपना सामान रख के वहाँ शाम के दर्शन करने के बाद आप वहाँ से nishan yatra कर सकते हैं। जब nishan yatra आप करते हैं तो अपने साथ आप एक ऐसा बैग ले लीजिए जिसमें पानी की बोतल वगैरह होनी चाहिए, और पूरी श्रद्धा के साथ आप वहाँ से nishan yatra कर सकते हैं। ध्यान रखेंगे, nishan yatra के दौरान किसी भी प्रकार का चमड़े की चीज़, चमड़े की से रिलेटेड कोई भी चीज़ आपके समक्ष नहीं होना चाहिए। सिर्फ बाबा श्याम का ध्वज होना चाहिए और साथ में आपको हनुमान बाबा का एक ध्वज होना चाहिए। यानी जो निशान आप यात्रा करेंगे उसमें आपको दो प्रकार के ध्वज होते हैं। एक तो एक ही निशान में दोनों ध्वज लगा दिया जाता है और दो डंडों में अलग अलग ध्वजा लगाया जाता है, जिसमें एक बाबा श्याम का होता है और एक बालाजी महाराज का होता है। उसके ऊपर अर्जी वाला नारियल भी बंधा होता है। अर्जी वाला नारियल आपको बांधना है या नहीं बांधना वो आपकी मर्जी है।
क्योंकि जो निशान आता है विशेषकर सभी निशानों में अर्जी वाला नारियल छोटा सा बंधा रहता है। और अगर आप अपने घर से लेकर आ रहे हो कोई अर्जी वाला नारियल, तो उस अर्जी वाले नारियल को भी आप निशान में बांधकर उस निशान को धारण करके कंधे पर आप nishan yatra कर सकते हैं। nishan yatra विशेषकर आपको कैसे कपड़े में करना चाहिए, आपको सूती कपड़े में nishan yatra करना चाहिए। ऐसे कपड़े पहने जिससे आपको पसीना वगैरह आए, तो मतलब ज़्यादा पसीने में आप भीग जाए तो आपको एकदम अनकंफर्टेबल फील ना हो, ऐसा फील हो कंफर्टेबल वाला कपड़ा पहनिए, यानी कि इस टाइप के कपड़े पहनिए जिसमें पसीना वगैरह आने का चांस कम हो। और जब आप nishan yatra कर रहे हैं तो बीच बीच में रुक रुक के आपको nishan yatra करनी चाहिए, क्योंकि रिंगस से khatu धाम तक की जो यात्रा होती है कुल 17 किलोमीटर की यात्रा है, तो उस यात्रा के दौरान आपको रुक रुक के ही nishan yatra करनी चाहिए। अगर आपके परिवार में से कोई ऐसा व्यक्ति है जिससे हाई बीपी की प्रॉब्लम है या लो बीपी की प्रॉब्लम है, फिर भी वो बाबा श्याम का nishan yatra कर रहा है, तो उनकी दवाइयों को साथ में रखते हुए nishan yatra को करें। nishan yatra कर रहे हैं और बीच में अगर आपको वॉशरूम वगैरह जाना हो तो उसमें आपको क्या करना होता है, जब आप nishan yatra करेंगे तो सड़क के किनारे काफ़ी सारे छोटे छोटे ढाबे बने होते हैं, होटल बने होते हैं, वहाँ पर निशान रखने के लिए जगह बनाई गई होती है। आप निशान रखकर अगर लघु शंका वगैरह जाना हो, वॉशरूम वगैरह जाना हो तो वहाँ पर जा सकते हैं। उसके बाद पूरी तरह अच्छी तरह से हाथ मुंह धोने के बाद ही वहाँ पर थोड़ा विश्राम करने के बाद आप उस निशान को धारण करें और वापस अपनी मंजिल की तरफ चल पड़े। अगर आपको लग रहा है कि बीच में कुछ खाना पीना है तो आप खा पी कर भी nishan yatra कर सकते हैं। निशान को उसी प्रकार से कोई ऐसी जगह रख दीजिए जहाँ पर रखने की व्यवस्था हो, उस जगह में निशान को रखने के बाद आप वहाँ पर कुछ खा लीजिए, पी लीजिए। अच्छी तरह से मुंह हाथ कुल्ला वगैरह करने के बाद, मुंह हाथ धोने के बाद आप निशान को दोबारा से उठाकर कंधे पर nishan yatra कर सकते हैं। अब बहुत सारे लोग ये पूछते हैं कि निशान को किस समय धारण करें, तो निशान जो धारण करने का जो समय है, अगर आप गर्मियों में निशान धारण करते हैं वो 2 बजे से 3 बजे से स्टार्ट कर देते हैं सुबह सुबह, और 2 से 3 बजे से सुबह सुबह स्टार्ट करने के बाद वो सुबह तक बाबा श्याम के darbar तक पहुंच जाते हैं, क्योंकि सुबह का समय क्या होता है, ठंडक रहता है। सर्दियों के समय जो nishan yatra होती है विशेषकर दोपहर के समय ही की जाती है, क्योंकि रात्रि में ठंड काफ़ी हो जाती है, तो कई लोग जो होते हैं वो सुबह सुबह nishan yatra करते हैं, नहीं तो जब धूप खिल जाती है उस समय nishan yatra कर सकते हैं। तो इस तरह से आप बाबा श्याम का nishan yatra कर सकते हैं, बाबा श्याम के darbar में जाके बाबा श्याम को वो निशान अर्पण कर सकते हैं। अब निशान अर्पण करते समय जैसे कि आप तोरण द्वार पर आ जाते हैं, तो निशान लेकर तोरण द्वार पे आने के बाद आपको सबसे पहले वहाँ पर बाबा श्याम को प्रणाम करना चाहिए। वहाँ पे आपको निशान के साथ परिक्रमा करनी चाहिए। परिक्रमा कैसे करनी है, जहाँ आप तोरण द्वार पर पहुँच जाते हैं वहीं पर आपको 4 बार घूम के परिक्रमा कर लेनी चाहिए।
बाबा श्याम को प्रणाम करना चाहिए। अगर आप महिला हैं तो आपको सिर्फ दंडवत प्रणाम करना है और अगर आप पुरुष हैं तो आप साष्टांग दंडवत प्रणाम कर सकते हैं, परंतु साष्टांग दंडवत प्रणाम करने से पहले अपने निशान को ऐसी जगह रखें या किसी को ये हाथ में पकड़ा दें, निशान को ज़मीन पर ना रखें। अगर आप पुरुष हैं तो साष्टांग दंडवत प्रणाम कर सकते हैं, परंतु साष्टांग दंडवत प्रणाम करने से पहले आपको अपने नीचे यानी कि कोई गमछा वगैरह है वो बिछा के उसके बाद आपको लेकर प्रणाम करना चाहिए, नहीं तो आप दंडवत प्रणाम कर सकते हैं। और अगर आप महिला हैं तो आपको साष्टांग दंडवत प्रणाम नहीं करना है, आपको सिर्फ दंडवत प्रणाम करना है, यानी घुटनों के बल झुककर baba को प्रणाम करना है। साष्टांग दंडवत प्रणाम होता है पूरे शरीर को ज़मीन पर लिटाकर और दोनों हाथ आगे फैलाकर, उसे बोलते हैं साष्टांग दंडवत प्रणाम। तो इस तरह से आपको प्रणाम करने के बाद आपने परिक्रमा कर ली, साष्टांग दंडवत प्रणाम कर ली, दंडवत प्रणाम कर लिया आपने, और उसके बाद उस तोरण द्वार के अंदर से होते हुए बाबा श्याम के द्वार तक आपको पहुंचना है। बाबा श्याम के द्वार पर पहुंचने के बाद आपको वो निशान जमा करवा लिया जाता है। अगर आप चाहते हैं कि बाबा श्याम के darbar के अंदर तक वो निशान को ले जाएं तो आपको क्या करना है, निशान को डंडे में से निकाल कर उसे हाथ में मोड़ लेना है। मोड़ने के बाद आपको जो रेलिंग है, जो लाइनें बनी हुई हैं, उन लाइनों से होते हुए आप बाबा श्याम के darbar तक पहुंचेंगे और बाबा श्याम को उस निशान को खोल के दिखा देना है। इस प्रकार से जब आप बाबा श्याम को दिखा देते हैं तो वो निशान बाबा श्याम को अर्पण हो जाता है। और जो बालाजी का निशान होता है वो बालाजी को दिखा दीजिए और जो बाबा श्याम का निशान है वो बाबा श्याम को दिखा दीजिए। इस प्रकार से जब आप बाबा श्याम को निशान दिखा देते हैं तो आपकी nishan yatra पूर्ण मानी जाती है। अगर आप भीड़ भाड़ वाले दिन, जैसे कि छुट्टी वाले दिन या एकादशी वाले दिन या द्वादशी वाले दिन, ऐसे दिन जाते हैं जब बहुत सारे भक्त baba के darbar जाते हैं, तो उस समय आपको nishan yatra में समय लग सकता है। तो इस तरह से आपको समय भी लग सकता है। तो इस तरह से nishan yatra करने के बाद, बाबा श्याम को निशान दिखाने के बाद आप आलू सिंह जी महाराज के दर्शन कर सकते हैं। आलू सिंह जी महाराज वही पास में ही है श्याम बगीची में, तो वहाँ पर जाकर आप आलू सिंह जी के महाराज के दर्शन कर सकते हैं। उन्हें वो निशान दिखाकर, उनसे विनती करके और उसके बाद उस निशान को लेकर आप वहीं khatu धाम में जाकर जमा कर सकते हैं। बहुत सारे ऐसे भक्त बोलते हैं कि उस निशान को साथ में लेकर आकर अपने घर के छत पे लगा दो। मेरा मानना ये है कि बाबा श्याम का जो निशान आप खुद लेकर आए हैं उस निशान को आपने बाबा श्याम को दर्शन करा दिए और उसके बाद आलू सिंह जी महाराज के दर्शन करा दिए, या हो सके सबसे पहले निशान लेकर यानी लकड़ी से निशान निकालने के बाद, क्योंकि जो लाइन में घुसेंगे उस लाइन से घुसने से पहले आलू सिंह जी महाराज के दर्शन करेंगे, क्योंकि वापस से आपको दोबारा से आलू सिंह जी महाराज के लिए वापस से घूम के आना होगा। इसलिए जब आप nishan yatra करते हुए आते हैं तो सबसे पहले आलू सिंह जी महाराज के दर्शन कर लें, उन्हें वो निशान अर्पण करके उन्हें छुला के उसके बाद आप वापस से बाबा श्याम के लाइन में घुस जाएं और बाबा श्याम को दिखा दें इस प्रकार से। और उसके बाद उस निशान को वहीं पर मंदिर में जगह बनी होती है, वहाँ पर जाकर उस निशान को जमा कर दीजिए, ताकि कोई दूसरा श्याम भक्त उस निशान को ले जा सके और अपने घर के छत पे जाके लगा सके। और आप बदले में क्या करना है, आपको वहीं पर और बहुत सारे ऐसे निशान भक्तों के होते हैं, कोई भी निशान बाबा श्याम का नाम लेकर उस निशान को लेकर बाबा श्याम से जो भी आपकी इच्छा है मनोती है वो बोलकर उस निशान को लेकर आप अपने घर ला सकते हैं और लाकर अपने घर के छत पर लगा सकते हैं। अब निशान को किस प्रकार से लगाना है, कैसे लगाना है, ये मैं अगले वीडियो में बताऊंगा। होपफुली आपको ये पूरा समझ में आ गया होगा। जब आप निशान को अपने घर में लाएं तो ये ध्यान रखें कि जो भी बैग है वो लेदर का नहीं होना चाहिए। पूरे सम्मान पूर्वक बाबा श्याम को निशान को आप khatu धाम से लेकर आएंगे और लेकर आने के बाद अपने घर के ऊपर लगा सकते हैं। किस प्रकार से लगाना है, कैसे लगाना है, इसके बारे में मैं आपको अगले वीडियो में बताऊंगा। होपफुली आपको पूरी जानकारी मिली होगी। इसके अलावा भी अगर आप पूछना चाहते हैं निशान से रिलेटेड कोई भी बात, बाबा श्याम का ध्वजा जो होता है उससे रिलेटेड कोई भी जानकारी चाहिए तो आप हमें comment बॉक्स के माध्यम से पूछ सकते हैं, हम आपको पूरी जानकारी देने की कोशिश करेंगे। आप सभी श्याम भक्तों को इस वीडियो को देखने के लिए जय श्री श्याम।